गुड मॉर्निंग क्लास आज हम पढ़ेंगे चैप्टर टेन का टॉपिक मापन के मानक मात्रक। अब तक हमने बात की कि पुराने समय में लोग जब मानक मात्रक नहीं थे तो किस तरह से दूरियों को नापते थे और उनमें किस तरह से जैसे खेतों की ज़मीन है या फिर किसी कपड़े को, किसी टेबल को, किसी भी वस्तु को किस तरह से मापा जाता था और ये जो युक्तियाँ हैं पुराने समय में जो काम में ली जाती थी, वो उपयुक्त नहीं होती, उनमें जो है उनका मान जो है वो परिशुद्ध नहीं आता। आज हम बात करते हैं मानक मात्रकों की। प्राचीन काल में पैर की लंबाई, उंगली की चौड़ाई तथा एक कदम की दूरी, इन सभी मापों का मात्रक के रूप में सामान्य उपयोग किया जाता था। हड़प्पा सभ्यता में लोगों ने अवश्य ही लंबाई के बहुत अच्छे मापन का उपयोग किया होगा, क्योंकि यह खुदाई से प्राप्त परिशुद्ध ज्यामितीय रचनाओं को देखने से प्रमाणित होते हैं। कोहनी से उंगली के छोर तक की लंबाई, जिसे हाथ कहते हैं, के लंबाई के मात्रक के रूप में प्राचीन मिस्र में उपयोग किया जाता था, जिसे संसार के अन्य भागों में भी मान्यता प्राप्त थी। यानी हाथ जो होता है, इसकी लंबाई के अनुसार दूसरी वस्तुओं की लंबाई ज्ञात करना। संसार के विभिन्न भागों में लोग लंबाई के मात्रक के रूप में फुट का उपयोग करते थे। अलग अलग क्षेत्रों के अंदर फुट की लंबाई थोड़ी भिन्न थी। लोग एक गज कपड़ा फैली वहाँ के सिरे से अपने ठोड़ी तक मापते थे। रोमवासी अपने पग या फिर कदमों की लंबाई नापते थे और जो लंबाई है उसको मापा जाता था। प्राचीन भारत में छोटी लंबाइयों को मापने के लिए उंगली या मुट्ठी का उपयोग किया जाता था। आज भी भारत में कई शहरों में हम पुष्प विक्रेताओं को पुष्प हारों को बेचते समय अपने भुजाओं का उपयोग लंबाई के मात्रक के रूप में करते हुए देखते हैं। सुविधा अनुसार शरीर के ऐसे बहुत से भाग जो होते हैं, उनको जो है लंबाई के मात्रक के रूप में उनको काम में लिया जाता है। अगर हम बात करें जो है आज भी भारत के कई शहरों के अंदर जो है वो फूल विक्रेता अपने हाथों का उपयोग करते हैं, भुजाओं का उपयोग करते हैं माला की लंबाई को मापने के लिए। सुविधानुसार शरीर के ऐसे बहुत से भागों का मात्रकों के रूप में उपयोग होता रहा है, तथापि प्रत्येक व्यक्ति के शरीर के मापों में थोड़ी भिन्नता हो सकती है और शायद इसी कारण भी मापन में उलझने आई होंगी। और वर्ष सत्रह सौ नब्बे में फ्रांसीसियों ने एक मापन की एक मानक प्रणाली की रचना की, जिसे मीटर पद्धति कहते हैं। एक सामान्य सामान्य समानता के लिए समस्त संसार में वैज्ञानिकों ने मापन के लिए मात्रकों के एक सेट को स्वीकार किया और आजकल जिसे हम मात्रक प्रणाली कहते हैं और उसे अंतर्राष्ट्रीय मात्रक प्रणाली मात्रक प्रणाली कहते हैं S I international unit. International unit जो होगी, यानी जो मात्रक, अंतर्राष्ट्रीय जो मात्रक होता है, जो वो अंतर्राष्ट्रीय मात्रक प्रणाली जो है, वो डिसाइड करती है, जो लंबाई का एसआई मात्रक है, वो मीटर है।
अब देखिए यहाँ पर डायग्राम जो दस पॉइंट छः में इसमें मीटर पैमाना दिखाया गया है, इसमें आपके ज्यामिति बॉक्स का पंद्रह सेंटीमीटर पैमाना भी दिखाया गया है। प्रत्येक मीटर को सौ बराबर भागों में विभाजित किया जाता है तो उसे सेंटीमीटर कहते हैं। मान लीजिए एक मीटर जो दूरी है, अगर उसको हम सौ बराबर भागों में बांटते हैं इक्वल पार्ट्स में, तो जो एक भाग होगा वो उसका एक सेंटीमीटर होगा। एक सेंटीमीटर को अगर हम दस बराबर भागों के अंदर बांट देते हैं तो उसे एक भाग को हम कहते हैं एक मिलीमीटर। तो यहाँ पे मीटर, सेंटीमीटर, मिलीमीटर ये तीनों ही लंबाई के मापन की जो है वो मात्रक है। यहाँ पे मीटर इसमें बड़ी इकाई है, सेंटीमीटर छोटी और मिलीमीटर बहुत छोटी। बहुत कम जो दूरियाँ होती हैं उनको नापने के लिए मिलीमीटर, उसके बाद सेंटीमीटर, मीटर, और अगर दूरियाँ बहुत ज़्यादा हैं तो किलोमीटर का उपयोग किया जाता है। तो यहाँ पे ध्यान रखें कि अगर एक मीटर की जो दूरी है, एक मीटर की जो लंबाई है, उसको अगर हम सौ भागों में बांटें तो उसका एक भाग बराबर होता है एक सेंटीमीटर के, और एक सेंटीमीटर के दस हिस्से हम कर दें और उसका एक जो हिस्सा होता है वो एक मिलीमीटर के बराबर होता है। लंबी दूरियों के मापन के लिए मीटर एक सुविधाजनक मात्रक नहीं है। इसके लिए हम एक बड़े मात्रक को परिभाषित करते हैं, इसे किलोमीटर कहते हैं, और एक किलोमीटर के अंदर जो है हज़ार मीटर होते हैं। तो ये जो वैल्यू है, इनके नंबर है मीटर, किलोमीटर, सेंटीमीटर, मिलीमीटर, इनके अंदर कितने, ये जैसे एक सेंटीमीटर में कितने मिलीमीटर होते हैं या किलोमीटर में कितने मिलीमीटर होते हैं, तो इस तरह से आपको ये ध्यान होना चाहिए। अब हम आपके सभी मापन जो है क्रियाकलापों को मात्रक पैमानों का उपयोग करके दोहरा सकते हैं और लंबाइयों को एसआई मात्रकों के माप सकते हैं। ऐसा करने से पहले हमें दूरियों और लंबाइयों को मापने का सही ढंग आना ज़रूरी है। जो है इन युक्तियों के द्वारा, यानी जो जो मात्रक है इनके द्वारा हम जो है एकदम शुद्ध परिणाम हमें प्राप्त हो सकते हैं और जो लंबाइयाँ हैं और उनको शुद्ध रूप से हम माप सकते हैं। और अगर भविष्य में जैसे मान लीजिए कि जो डेस्क की लंबाई है उसको मापने के लिए गिल्ली डंडों का यूज़ किया गया, अगर उसी की जगह जो है स्केल का यूज़ होता तो कभी भी अगर भविष्य में दोबारा उसको अगर मेज़र करना पड़ता तो उसको दोबारा जो है और दूसरी किसी स्केल से, क्योंकि उन स्केल पे तो पैमाना एक समान ही होता है, तो जो दू, दूसरी स्केल है उससे भी हम माप सकते थे। स्केल चाहे कोई भी हो, अगर हम बात करें उसका जो पैमाना होता है उसकी जो आ, वो उस पर जो मान लिखे होते हैं वो हमेशा समान रहते हैं। तो आज के लिए जो आपका क्वेश्चन है वो है एक किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं। सेकंड क्वेश्चन है एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं। क्वेश्चन थर्ड है एक सेंटीमीटर में कितने मिलीमीटर होते हैं। ये तीन क्वेश्चन आपको करने हैं और इसी के साथ आपको लिखना है जो लंबाई है, लंबाई की एसआई मात्रक क्या है। तो आपको लंबाई का एसआई मात्रक बताना है और ये मैं आपको बता चुकी हूँ कि मीटर होता है। तो यहाँ पे जो आपका आज का टॉपिक है ये कंप्लीट होता है और आपको होमवर्क में जो क्वेश्चन दिए हैं वो कंप्लीट करके कल आप मुझे इसी टाइम पे सेंड करेंगे। Thank you.